उसका नाम आजम खान था और उसकी हुंकार ऐसी थी कि वो जिप्सी पर खड़े होकर कहता था, जी आजम खान कहा करता था कि मैं डीएम से जूते साफ करवाऊंगा, अपना नहीं मायावती का। मायावती का क्यों? ताकि संदेश जाए कि वो दलित हैं और उस दलित का जूते वो रामपुर की डीएम से साफ करवाएं।
ये कलेक्टर पलेक्टर से मत डरियो, ये तनखैया है, हैं? तनखैयों से नहीं डरते हैं। और देखें कई मायावती जी के फोटो, कैसे बड़े बड़े अफसर रुमाल निकाल के जूते साफ कर रहे हैं, हैं? हाँ, उन्हीं से है गठबंधन, हाँ, उनसे उन्हीं के जूते साफ कराऊंगा इंशाअल्लाह ने चाहा। अच्छा भाई, बहुत शुक्रिया।
ये अहंकार, ये बदतमीजी एक राजनेता का था जिसे लगता था कि वो एक समुदाय में जहर घोल करके सत्ता काबिज रहे। उसे लगता था कि सूबे का एक समुदाय उसका गुलाम है और सत्ता का वो सौदागर है। इसीलिए जब अखिलेश यादव पहली बार चीफ मिनिस्टर बने तो उसे गुमान था कि वो तो उसका आदेश पालक है। MEDIA भी कहती थी कि Uttar Pradesh में ढाई मुख्यमंत्री हैं, एक मुलायम सिंह यादव, एक आजम खान और आधे में सत्ताधीश अखिलेश यादव। आजम का अहंकार इस कदर था कि वो संसद भवन में मेंबर पार्लियामेंट रहते हुए लोकसभा के अध्यक्ष को, महिला अध्यक्ष को अपमानित कर देता था। आजम खान का यह अहंकार निरंतर जारी था। वो जब चाहता था, जहां चाहता था, फसाद कराता था। अब उस आजम खान की औकात ऐसी है कि योगी राज में उसकी विधायकी गई, संसद तो सदस्य तो वो पहले नहीं रहा, विधायकी गई, चुनाव लड़ने का अधिकार भी छिन गया, वोट देने का अधिकार भी। वोट देने का अधिकार वो आखिरी अधिकार होता है, नागरिकता छीन लेना एक तरह से। यदि आपका आपके देश में वोट देने का अधिकार नहीं है तब आपको वोट देने की शक्ति का पता चलता है। वैसे आप बंद कमरे में कहते हैं कौन वोट देने जाएगा, लेकिन जब ये आपका अधिकार छीन लिया जाता है तब समझ में आता है कि वोट देने के आपके अधिकार के मायने क्या हैं। तो कभी आजम खान से पूछिएगा कि वोट छीन लेने के मायने क्या हैं।
जी हाँ, आजम खान से वोट देने का अधिकार छीन लिया गया भारत के संविधान के मुताबिक। भले ही उसे लगता हो कि उसे योगी के कारण प्रताड़ित किया जा रहा है, लेकिन बस फर्क इतना है कि योगी संविधान और कानून का पालन कर रहे हैं और उस हर आपराधिक प्रवृत्ति वालों से वो अधिकार छीन ले रहे हैं। सजायाफ्ता अपराधी तो लालू प्रसाद यादव भी हैं, सजायाफ्ता अपराधी तो ओम प्रकाश चौटाला भी हुए, लेकिन देश को ये जानने जानने को नहीं मिला कि क्या लालू के वोट देने का अधिकार भी छीना गया था क्या। लेकिन आजम का जब वोट देने का अधिकार छीना गया तो ये खबरें बनी। अब उस आजम खान से वो सरकारी निवास छीन लिया गया है, चौंतीस बी दारुशफा लखनऊ। ये पिछले चार दशक से कहा जाता है कि लखनऊ में आजम खान के ठिकाने का परिचय है। गुहार लगाने, जनता दरबार लगाने, सुपर सीएम होने का गुमान पालने के लिए इसी दरबार में लोग जाते थे। चालीस बी दारुशफा लखनऊ। जानते हैं ये मकान किसे सुपुर्द कर दिया गया? ये मकान आकाश सक्सेना के हिस्से चला गया। आकाश सक्सेना उसी रामपुर से एमएलए चुने गए हैं जहां से असीम रजा को हराया है। असीम रजा कौन है? असीम रजा को आजम खान ने रामपुर से मेंबर पार्लियामेंट के लिए खड़ा किया था जब आजम ने सांसदी छोड़ करके विधानसभा का चुनाव लड़ा कि योगी को तबाह करेंगे लखनऊ के विधानसभा में बैठ करके, तो असीम रजा लोकसभा का चुनाव भी हारा और फिर विधानसभा में भी आकाश सक्सेना से हारा। अब उसी आकाश सक्सेना को जो रामपुर का एमएलए है, उसी आकाश सक्सेना को Yogiadityanath ने दारुशफा लखनऊ का चौंतीस नंबर का बंगला, चौंतीस बी बंगला सौंप दिया है। ये आजम खान जैसों लोगों के लिए बड़ा संदेश है। कहने के लिए सामान्य घटना आपको लगेगी कि आजम खान का मकान किसी न किसी को मिलना था, लेकिन आकाश सक्सेना को ही क्यों? ये आजम के ताबूत में आखिरी कील है। ऐसे आपराधिक सोच वालों के लिए जो सत्ता पे काबिज रहता है तो मुजफ्फरनगर जैसा कांड को अंजाम देता है। एक डीएम को जो राज्य का प्रशासक होता है उससे जूते साफ करने का सपना पालता है। ये दिखाता है कि डेमोक्रेटिक सिस्टम में किसी को जब सत्ता का गुरूर हो जाता है, जनप्रतिनिधि होने का गुरूर हो जाता है, किसी वोट बैंक का मालिक होने का गुरूर हो जाता है, तो आजम खान बन जाता है। और भला हो भी क्यों ना, इस आजम खान को सत्ता और सिस्टम पर इस कदर अहंकार था कि वो जब जेल में गया तो उसने किसी कपिल सिब्बल को अपना वकील बनाया। तो वो सिब्बल सुप्रीम कोर्ट में पेश हुआ और उस सिब्बल ने 24 घंटे के अंदर आजम खान को जमानत दिलवा दी। सिब्बल ने जब चाहा अगले दिन की तारीख आजम के लिए दी तो आजम को लगा कि इन योगियों को तो यूं ही ठेंगा दिखाता रहेगा।
लेकिन किसी चीज़ की एक सीमा होती है। ये तय है कि किसी सिब्बल ने आजम खान को बड़ी राहत दिलवाई। आज आजम सजायाफ्ता अपराधी होने के बाद छुट्टा तो घूम रहा है, लेकिन उससे उसकी विधायकी छीन ली गई है, उससे उसका वोट देने का अधिकार छीन लिया गया है, उससे वो निवास स्थल छीन लिया गया जो विधायक रहे या ना रहे उस पर वो हमेशा काबिज होना होता रहा है। ये योगी के सत्ता का इकबाल है। जनता ने कई चीफ मिनिस्टरों को सत्ता दी है। जब योगी जैसे व्यक्ति को सत्ता दी जाती है तो कानून के मुताबिक सब कुछ होता है। आपको लगेगा कई बार कि आजम खान के साथ ऐसा क्यों हुआ, तो आजम खान के साथ ऐसा इसलिए हुआ कि आजम जहां से विधायक चुना जाता था वहीं के जनता पर अब अत्याचार करता था। उस जगह की जनता उसी के कबीलाई समुदाय के लोग थे, लेकिन भूमाफिया बनता आजम अपनों को लूटता रहा और फिर एक यूनिवर्सिटी बनाने का गुमान पालता रहा, जिसका वो जीवन भर तक का वाइस चांसलर रहता, वाइस चांसलर नहीं चांसलर रहता। ऐसे आजम के ताबूत में योगी के इस आखिरी कील में सहयोगी उसी रामपुर के उसी समुदाय के लोग रहे जिसका नेता होने का गुरूर आजम खान पाला करता था। आजम खान जिस रामपुर से चुना जाता था उस क्षेत्र के लोगों ने उसके लिए वोट देने को ना निकलने को तय किया। खौफ तो कुछ दिन आज भी आजम का बना हुआ रहेगा, लेकिन आजम को पता है कि खौफ उसके अंदर कितना है। आदमी को चाहिए वक्त से डर कर रहे, कौन जाने किस घड़ी वक्त का बदले मिजाज। जिस आजम खान ने किसी सिब्बल को राज्यसभा भेजने की ताकत का गुमान पाला है, उस आजम खान की इतनी हैसियत नहीं रह गई कि वो विधायक चुना जा सके। अरे विधायक तो छोड़िए जनाब, उसकी इतनी हैसियत ना रह सकी कि वो इस देश में वोट दे सके। आजम खान की चूलें हिलना डेमोक्रेटिक सिस्टम में आम जन को ये में अंदर ये भरोसा है कि कानून का राज है, और जब सत्ता किसी योगी के हाथ में होती है तो फिर अपराधियों का यही हाल होता है और कानून में लोगों का भरोसा जगता है। भले ही कोई सिब्बल किसी अपराधी को सुप्रीम कोर्ट में 24 घंटे के अंदर जमानत दिला दे, लेकिन कोई सिब्बल किसी हैबिचुअल क्रिमिनल को कब तक बचाएगा। संतानवे केस में नामजद आजम को अभी एक ही केस में सजा हुई है, तब उसके ताबूत में आखिरी कील लग गई है। अभी तो कई सारे मामले में आजम को सजायाफ्ता होना बाकी है। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।